हलो दोस्तों आप सभी का विलकम करते हैं आपके अपने चैनल ओनलाइन अर्निंग में विड्डॉल लगाएंगे और आपको दिखाएंगे कि किस तरीके से विड्डॉल लगाना है इससे पहले मैंने कल आपको KYC करके दिखाए था और इससे पहले प्रोफाइल अपडेट करके दिखाए था ये दोनों चीज आपको विड्डॉल लगाने से पहले कंप्लीट करना है और के वाइस ही आपको 24 गंटे के अंदर अपडेट हो जाती है या 24 गंटे बाद अपडेट हो जाती है तो मेरी 24 गंटे के अंदर ही अपडेट हो चुकी है तो अब हम विड्डॉल लगाएंगे अब मेरा हो चुका है तीन सो तीन रुपए हो चुके हैं तो हम 500 का विड्डॉल लगाएंगे मेनू पे क्लिक करेंगे फिर वालेट पे क्लिक करेंगे और फिर विड्डॉल पे यहाँ पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद यहां पे 303 रुपए शो कर रहे हैं यहां पे दाइसो रुपए का उसके बाद पांसो रुपए का इते इस तरीके का विड्रा लगेगा आपका तो हम दाइसो सेलेट करने के बाद हम पेटियम में लगा लेते हैं पेटियम पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद सम्मिट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर request successfully done हो चुका है हमारा withdrawl successful लग चुका है ओके फिर click कर देंगे तो यहाँ पर 13 रुपाई हमारे बचे है और यह हमारा withdrawl अभी pending show कर रहा है जब हमारा withdrawl जब हमारा आ जाएगा उसके पास successful वहाँ show कर देगा और यहाँ पर history में जाके check कर सकते हैं कि हमारा withdrawl लगा है कि नहीं तो अभी नई show कर रहा है यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है withdrawl हमारा लग चुका है और यहाँ dashboard पर भी मैं देखा देता हूँ यहाँ से भी minus हो चुका होगा यहाँ से minus नहीं हुआ है और यहाँ पर हम देख लेते मेनू में wallet withdrawal लेकिन यहाँ से minus हो चुका है दोस्तों और यहाँ पर लिख रहा है your last withdrawal is pending pending है जब successful हो जाएगा तो हो सकता हो वहाँ से minus हो तो जब हमारा withdrawl आ जाएगा तो फिर हम आपको दिखाऊंगा और dashboard पर से भी उस वक्त minus हो चुका होगा यहाँ पर wallet में pending show कर रहा है 500 रुपए और यहाँ से 500 रुपए कट चुके हैं तो हलवानी services में इस तरीके से ही आपको withdrawal लगाना है अगर withdrawal लगाने में कोई भी दिक्कत आपको आती है तो comment करिएगा मैं आपके सवालों का जवाब जरूर दूँगा और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो subscribe करके bell icon दबा दिजे अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो like और share करिएगा और जिन लोगों को भी ये वीडियो मिला है किसी ने share किया है आप उन से लिंक मांगे जोइन कर लें थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए